हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है NOLEDGE PARK YouTube channel पे। दोस्त, जो मैंने 2500 क्वेश्चन की सीरीज चला रखी है उसका आज ये फिफ्थ पार्ट है, जिसमें हम क्वेश्चन देंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के। और ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है जूनियर सुपर टेट के लिए, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 1 ग्राम वसा में कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो फ्रेंड, 1 ग्राम जो वसा है उसमें 9 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। नेक्स्ट हमारा है, एक तार की लंबाई एल मीटर है, इस तार को खींचकर उसकी लंबाई टू एल कर दी जाती है, अब तार का प्रतिरोध क्या होगा? तो फ्रेंड, पहले प्रतिरोध का फॉर्मूला जान लेते हैं। फॉर्मूला होता है R equal to rho L by A. Rho हमारा है रेजिस्टिविटी, एल हमारा लेंथ है, ए हमारा क्रॉस सेक्शनल एरिया है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर हाँ, अगर हमने एल लेंथ को कितना इंक्रीज किया है, अगर 2 टाइम्स कर रहे हैं तो हमारा पूरा क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या हो जाएगा, ए बाई टू हो जाएगा। ठीक है, मैंने क्या बोला, अगर मैंने लेंथ को दुगना कर दिया तो क्रॉस सेक्शन एरिया क्या हो जाएगा, उसका हाफ हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, 4 गुना, पहले से 4 गुना रेजिस्टेंस हो जाएगा। और एक बात जानिएगा कि जितना पतला तार होगा उतना ही ज्यादा क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा। क्या होगा, उतना ही ज्यादा रेजिस्टेंस होगा। और जितना ही मोटा तार होगा उतना ही कम रेजिस्टेंस होगा। रेजिस्टेंस का काम क्या होता है, फ्लो ऑफ करंट को रोकना। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आते हैं, सीडी रोम है, सीडी रोम इनमें से क्या है? सीडी रोम, सीडी रोम का फुल फॉर्म हो जाएगा compact disc read only memory. क्या मैंने बोला, compact disc read only memory. तो फ्रेंड ये हमारा है option number C, memory register है। ये क्या है, एक मेमोरी रजिस्टर। नेक्स्ट हमारा है, मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड मानव शरीर में जो अमीनो अम्ल की संख्या होती है वो होती है 20। कितनी होती है, 20। हमारे बॉडी में 20 अमीनो एसिड पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा है, कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो फ्रेंड ये कहलाता है adrenal hormone. Option number B, adrenal hormone. Friend ये किडनी के ऊपर एक टोपी नुमा क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, किडनी के ऊपर क्या होता है, एक टोपी नुमा एक स्ट्रक्चर होता है, जो होता है कौन सा, एड्रिनल हार्मोन रिलीज करता है। एड्रिनल ग्लैंड यही होता है जो क्या रिलीज करता है, एड्रिनल हार्मोन को रिलीज करता है। और ये किस नाम से जाना जाता है, लड़ो और उड़ो हार्मोन के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट हमारा है, निम्न में से सबसे भारी वस्तु इसमें से कौन सी है? तो फ्रेंड इनमें से सबसे जो भारी है वो हमारा है यूरेनियम। क्या है? यूरेनियम सबसे भारी है इसमें से। नेक्स्ट हमारा है, जब किसी धातु में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो इनमें से कौन सा इफेक्ट होगा? तो फ्रेंड जब किसी विद्युत धारा प्रवाहित की, किसी धातु में जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उस धातु का तापमान क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। क्या होता है? बढ़ जाता है। जैसे एक बल्ब है, ठीक है, तो बल्ब में जब हमारा करंट जाता है तो रेजिस्टेंस की वजह से क्या होता है, ये उसका तापमान बढ़ जाता है और ग्लो करना शुरू कर देता है। और दोस्तों बताइए कि जो हमारा बल्ब होता है इसमें कौन सा धातु यूज होता है फिलामेंट बनाने के लिए? तो होता है हमारा टंगस्टन, जिसका सिंबल हमारा है डब्लू। और हीटर में कौन सी धातु यूज की जाती है? वो यूज की जाती है नाइक्रोम। और ये दोनों धातुएं क्या होती हैं? हाई मेल्टिंग पॉइंट होती हैं। क्या होता है? इन दोनों धातुओं का मेल्टिंग पॉइंट जो होता है, गलनांक, वो बहुत ज्यादा उच्च होता है। नेक्स्ट हमारा है रासायनिक दृष्टि से सिंदूर है। तो फ्रेंड सिंदूर जो होता है वो होता है मर्क्यूरिक सल्फाइड। क्या होता है? PbS, ठीक है, लेड सल्फाइड जिसे बोलते हैं मर्क्यूरिक सल्फाइड। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है निम्न में से सदिश राशि कौन सी है? तो फ्रेंड पहले जानते हैं सदिश और अदिश क्या होती है। तो फ्रेंड सदिश राशियां जो होती हैं उनके अंदर क्या होता है? मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, ठीक है। और जो अदिश राशियां होती हैं उसमें बस मैग्नीट्यूड होता है। तो यहाँ पर वेलोसिटी जो हमारी है, वेग, वेलोसिटी जो है एक सदिश राशि है। अगला है नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता कौन है? तो फ्रेंड नाभिकीय रिएक्टर के जो खोजकर्ता है वो है एनरिको फर्मी। क्या है? फर्मी। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट आते हैं, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध कितना हो जाएगा? तो फ्रेंड ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, 16 गुना बढ़ जाएगा। कैसे होगा? R equal to rho L by A से, इसी फॉर्मूले से ये 16 गुना हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? तो फ्रेंड कोई भी वस्तु आवेशित कब होती है? जब उसके अंदर से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लूज होता है या इलेक्ट्रॉन गेन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में कौन परिवर्तित करता है? तो फ्रेंड प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में हमारा रेक्टिफायर कन्वर्ट करता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट हमारा है, पानी से भरी डॉट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है, क्यों? तो फ्रेंड जब हमारा पानी ठंडा होता है तो उसका आयतन क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। जमने पर जल का जो आयतन होता है बढ़ जाता है, इसलिए जहां पर बहुत ज्यादा ठंडी पड़ती है वहां पर क्या होता है, जो पाइपलाइन वाली पाइप होती है जिसके अंदर से वाटर आती है वो क्या हो जाती है, फट जाती है। नेक्स्ट हमारा है, शीत रक्तीय प्राणी होता है, इनमें से कौन सा है? तो फ्रेंड शीत रक्त किसका होता है, मेढक, छिपकली और मछली तीनों का ही होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है, इनमें से कौन सा उष्मा का मात्रक नहीं है? तो फ्रेंड उष्मा का जो मात्रक कैलोरी भी होता है, किलो कैलोरी भी होता है, जूल भी होता है। डिग्री सेल्सियस ये हमारे पास टेम्परेचर का यूनिट है ये, ठीक है, ये उष्मा का यूनिट नहीं है। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, आइनोथेरा लेमेर्कियाना पौधा किसके प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा, ह्यूडो डी ब्रिज के। नेक्स्ट हमारा है, ठंडे प्रदेश में पारे के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है। ठीक है, जहां पर बहुत ज्यादा ठंडी पड़ती है वहां पर हम पारे की जगह किसको यूज करते हैं, हम अल्कोहल को। ऐसा यूज करते हैं इसलिए क्योंकि हमारा अल्कोहल का जो द्रवणांक होता है वो क्या होता है, द्रवांक ज्यादा होता है। नेक्स्ट हमारा है, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उनमें से शरीर में उपस्थिति क्या होगी? तो इनमें से क्या क्या चेंज होगा? तो ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, पदार्थ की मात्रा में परिवर्तन होगा। सॉरी दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पर भार हमारा घट जाता है किंतु मात्रा हमारी क्या होती है, अपरिवर्तित होती है। मास हमारा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। ठीक है, ये क्या होगा, कांस्टेंट होगा, बट हमारा जो वेट होगा वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पूरे यूनिवर्स में जो मास होता है वो यूनिवर्सल होता है। ठीक है, मास कहीं भी वही होगा हमारा। नेक्स्ट हमारा है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड न्यूक्लियर रिएक्टर में हम किसका प्रयोग करते हैं, यूरेनियम का। यूरेनियम का प्रयोग करके ही हम क्या बनाते हैं, विद्युत बनाते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, तारापुर का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो इसका एग्जाम्पल होगा। तो फ्रेंड ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.